very easy question, arrange the following substances in increasing order of the force of attraction between the particles, ठीक है ना, water दिया हुआ है आपको sugar और oxygen, तो बच्छो ध्यान से करो, water क्या है आपका, liquid है, सही, solid, sugar, solid form में होता है आपने दिखा है, और oxygen, gas है, इतना तो सबको पता होगा, oxygen क्या है, gas है, अब बच्छो, increasing order of forces of attraction between particles के form में आपको इसको लिखना है, increasing order of attraction between particles, अब बताइए, सबसे अच्छा attraction between the particles किसमें होता है, solids में, solid के particle बहुत पास-पास होते हैं, तो अच्छा तरीकल से एक दूसरे को attract करके रखते हैं, जिसकी वज़े से वो solid है, सही है ना, तो धहां सरा चेक करिए, sugar is a solid, force of attraction between the particle of sugar और strong, ठीक है, sugar के particles को को गरम आप को दिखाए, तो यह दिखे, यह दिखे, यह दिखे, यह दिखे, यह दिखे, पार्टिकल्स काफी पास-पास होंगे, sugar के, solid है ना, तो यहाँ पर force of attraction सबसे ज़्यादा होगा, सही, यह सबसे ज़्यादा force of attraction है, दिखे में, लिख दे रहा हूँ, F-O-E, कमतला force of attraction, सबसे ह आई, सबसे बड़ा है, ठीक, फिर अगर आप water को लेंगे बच्चो, तो water में जो force of attraction होगा, वो sugar की comparison में क्या होगा, थोड़ा सा कम होगा, क्यों, क्यों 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 की water, एक liquid है, और force of attraction है, और वीकर देन, sugar, ठीक, तो यह दिखे, पार्टिकल्स थोड़ से दूर-दूर ह होगा, ठीक, तो यहाँ पर force of attraction, क्या हो गया, थोड़ा सा, शूगर से क्या होगा, कम तो एक छोटा एरो बना देता हूँ, यह दिखो, ठीक, और gases में क्या होता है, gases के पार्टिकल्स तो बहुत दूर-दूर है, तो यह दिखी, gas का सेंपल देखी, यह दिखी, यह दिखी, हँ, झीघी, sugar में, फिर उससे कम, water में, फिर सबसे कम, oxygen में, gas में हैना, लेकिन आपको increasing order of force of attraction के हिसाब से आपको लिखना THAT में, होगा कैसे हि सब से कम फिर उससे ज्यादा, फिर सबसे लिखा जाता है, पहले सब से कम force of attraction कि समें है चेकर यह, सब से कम कि में, oxygen, gas में ठीक, तो oxygen को हम लोग सबसे पहले लिखेंगे, फिर ऐसा एक great level, less than का sign लगाएंगे, oxygen का force of attraction क्या है, यह देखें लिख दे रहा हूँ, force of attraction, is less than force of attraction between the particles of water, is less than force of attraction between the particles of what, sugar, सही है, अब आप बच्चों इसको पढ़ना आता है, पढ़िये, क्या लिखा हुआ है, increasing order में ही तो लिखा हुआ है, सबसे छोटा, जहां पर force of attraction है, फिर उससे बढ़ा जहां force of attraction है, फिर सबसे ज़्यादा जहां पर force of attraction है, फिर सबसे ज़्यादा जहां पर force of attraction है, फिर सबसे ज़्यादा जहां पर force of attraction है, फिर सबसे चोटा फिर सबसे चोटा फिर सबसे बड़ा फिर सबसे बड़ काता है स्वाम्स पाइटा निदर है वासन नहीं कै ciri क्छी दूसरिखञेइं ना येसे रड़ता होगे छोगे ना जुरी सेisesti के लूफ है वं धायोटा फरेशशंगे को टुग को लिए धुस्कोल के लिए रिए नहीं कि नहीं? ओके? मैं आपको decreasing कहा दू मालू अक्जाम में decreasing आ जाय तो decreasing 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 order कैसे हो जागा decreasing में सबसे बड़ा फिर उस से छोटा फिर उस से छोटा ठीक है तो सबसे पहले आ जाएगा शुगर फिर क्या जाएगा आपका water फिर क्या जाएगा आपका oxygen यह ऐसे लिखेंगे चेक कर लिजेए यह decreasing water है सबसे बड़ा sugar is greater than water is greater than oxygen को डाउटे बताइए कर लिजे